आप देख रहे हैं सिटी नियर न्यूस चैनल हक्की आवास पाल्यों कि रहे हैं स 것처럼 आप ए स्चैनल संदू, horr्मी न्यूस चैनल में य स्यॉड़ filter ने में परिया करिया रादि nor परब ने कर रहे हम उन्स चैनल हून कर दो मित अ जनल्मार्दिय कामार् जल्… Candi Background वस्समीः बसीर, सदक ल्लाह लादीम मुफ्तरम नाजिरीने कराम, मुशाहिदीने अज़ाम सिटी इंडिया टीवी के प्रोग्राम पेगाम दीन में आप सब का इस्तिखबाल है मस्जिद अख्सा की तारीख आपके सामने सिलसलावार एपिसोड की शकल में बयान की जा रही थी जिसका ये तेरवा एपिसोड है मुफ्तरम नाजिरीने कराम फलस्तिन अब्तिदाए इसलाम में अल्लाह के नभी सलोलाह आलिही वसल्म जब मब्रूस हुए और आप सलोलाह आलिही वसलम ने बियुसत का ऐलान किया नभूवत का इعلान किया चुकि आप सलोलाह आलिही वसलम को नभूवत चालीस साल की उमर में मिली थी और पहली वही गारे खिरा में इक्रा बिस्म रबिकल लदी खलक इन पाँच आयतों की शकल में नजिल हुई थी इसके बाद यानि आप सलोलाह आलिही वसलम की बियुसत के पांच साल के बाद और हिजरत से एक इठार्ञ माh गबल और आहिए थाले ने आप सलोलाह आलिही वसलम को मियराज पर बिलाया और लाकर अबीब सलोलाह आलिही वसलम के मियराज का सफ़र शुनके बहुत ज़्यादा तोईल और वसीव तरीन दुन्या का सबसे ज़्यादा तवील तरीन सफर है इसके मतालिख उलमा एकराम ने क्या बहतरीन सतर लिखी है कि मुख्तसर तरीन वक्त में तवील तरीन सफर की दास्तान मुख्तसर तरीन वक्त में एक ही रात में इतना लंबा सफर के इनसान पूरी जिन्दगी में इतना लंबा सफर नहीं कर सकता ये ल्लाह तबारकों ताला की खुद्रत का एक नमौना एक करिश्मा था और ल्लाह के हबीब आलीजिस्ट व तसलीम का एक मुजिज़ा था अजीम श्शान मुजिज़ा इसकी तारीख के मुझालिख इखिलाफ है उल्लाह के नभी आलीजिस्ट व सलाथ व सलाम को ये जो सफर करना पड़ा ये बात तो ते है कि 18 माह कबल हिजरत से अल्लह तबारकों ताला ने ये सफर आप आलीजिस्ट व सलाथ व सलाम से करवाया था चूँके इस सफर का तालुख खास तोर पर तीन मराखिल में मस्जिद अक्सा जरूर आती है इस वज़ा से फलस्तीन की तारीख और मुलक शाम और बैतलमकदस की तारीख में इस सफर को इन्शालला मुटसर तोर पर आपके सामने पेश किया जाएगा मुखतरम नाजरीन एकराम इस सफर की तीन मराखिल है जुम्ला मिन जुम्ला तीन मराखिल में पहला मरहला जो के अमेहानी के घर से बैतल्ला शरीफ बैतल्ला शरीफ से बैतल्मकदस का है ये पहला मरहला है जो बैतल्ला से बैतल्मकदस तक का है इन में भी कुछ वाकियात हुए है दूसरा मरहला इस सफर मुकद्दस का बैतल मुकद्दस से सरजमीन अकसा से सिद्रतल मुन्तहा तक का है तीसरा मरहला इस सफर मुकद्दस का सिद्रतल मुन्तहा से अर्श इलाही तक का है और फिर वो आयत उसम उस वक्त के मुतालिक है जिसको अल्लाह तबारको ताला ने उन्तीस वा पारा सद्टाइस वा पारा सूर नजम में इर्शाद फर्माया सुम्मदना फतदल्ला फकाना खौब हुसैनी अवदना फआवखा इला अबदिही मा आवखा खौरान करीम की ये आयतें मिहराच के मौके पर और लाके नभी आविस्टाद वस्सलाम के अर्श इलाही पर पहुँचने के वक्ती है पहला मरहला तो आपके सामने पिछले इस एपिसोड में वाजिए तोर पे मुक्तसर तरीन वाकिया जा चुका दूसरा मरहला चुके बैतल मुक्दस से सिद्रतल मुन्तहा तक का है इसमें अल्ह के नभी आविस्टाद वस्सलाम मुक्तसर सी तफसील आपके सामने पेश करो आप सलिए लाह आप सलिए लाह आविस्टाद को अल्लह तबारत वताला ने अन्बिया एकराम आविस्टाद वत्सलात वत्सलीम जिनको अल्ह तबारत वताला ने सारी काईनात और इंसानियत की हिदायत के लिए वक्तन वक्तन बग्यूस फरमाया था ये कुल कम वबेश एक लाग चौबीस हजार अन्बिया एकराम आविस्टाद वत्सलीम थे अल्ह तबारत वत्सलीम ने सारे के सारे अन्बिया एकराम आविस्टाद वत्सलीम की इमामत का शर्फ और सादत अल्ह के नभी आविस्टाद वत्सलाद वत्सलाम के लिए मुकद्द फरमाई और आप स्वारी पर आप सवार होई थे बुराख को एक जगा बांद दिया जहां पर आज मस्जिद तामीर है मस्जिद अक्षा यह वही जगा है जहां पर आप नबी अलिए आप ने अपने सफर मेराच के दोरान अपने बुराख को बांदा था और अलb tôb आरक गाना के हकम से अल्ला के नबी अलीज वस्तल massage ने सारे के सारे अर्भ आपिया और आप एकराम लेयम वस्तलाद की इमामत परना और फिर वहां से जिर्ईयिल Salahud Salam के साथ लाह की खुकम के लाह की हुकम पर सतो आस्मान की तरफ भादवा हुए पहले आस्मान पर जब दस्तक दी अद आदम से मरागात हुई फिर दूसरे आस्मान पर अद्वित उईसाग वागात हुई तीसरे आस्मान पर अदरत यूनुस आλयिस सो companion से मुलाकाद हुई चुर्थे आस्मान पर अदरत अिद्रीस सोropol स्य आ сл telling से मुलाकाद हुई छेटे आस्मान पर हदरत हरुण आडیसि आ से मुलाकाद हुई इस तरहों आस्मान पर हदरत मुसा स looking反cely सरा इस से अबीयाओ खुए और इसके ओपर हदरत इबराहिम ऑलीर्ए स्ट जलातु वस्सक्त हुए में अपना अपना पैगम और अपनी अबनी मुहबतیں और अपना अपना फैज elेक्शे लागे बहाथ हैं और अपनी मुहबतों से नवाजा पिर डालोगर कि नबी अलिए स्लाट वस्लाम, हदरत जिबराईल अलिए स्लाट वस्लाम को भी पीछे छोड़कर अल्लह तबारको ताला, यानि अर्श इलाही की तरफ रमादवा हुए दूसरा मरहला जो खत्म हुआ सिद्रत अल्मुन्तहा के पास सिद्रत अल्मुन्तहा ये एक बेरी का छाड़ है अल्लह तबारको ताला ने यहां पर बैत मामूर तामिर करवाया है बैत मामूर काबत अल्लह की बिलकुल सीद में एक फरिष्टों का माबद है काबत अल्लह ही की तरह बना हुआ फरिष्टे रोज़ाना सत्तर हजार फरिष्टे उसका तवाफ करते हैं और तारीख में अल्लह के नबी आली स्वाफ ने इरिशाद फर्माया कि सत्तर हजार फरिष्टे जब एक मरतबा तवाफ बैत मामूर कर चुकते हैं फिर उनका क्यामत तक दूसरी मरतबा कर भी मौका नहीं आता बैत मामूर के तवाफ के बाद वो लोग अपनी अपनी मसरूफियात में हो जाते हैं फरिष्टों की एक एक मसरूफियात अल्लह तबारको ताला ने लगा दी है ना उने कोई गुनाह का तसवर आता है और नहीं उनके अंदर कोई और तसवर है वो बिलकुल हर चीज से पाप और मुनज़ा नूरानी मखलूख है अल्लह तबारको ताला ने किसी को रुको में लगा दिया वो हमेशा के लिए रुको में और किसी को सजदे में लगा दिया तो हमेशा के लिए ल्लह की तस्वी बयान करते हुए सजदे में है अल्ला कि नभी अल्यूस्वा ने वहाँ पर एक दरखत को भी देखा जिसको सिदरतुल्मुन्तहा कहा जाता है वो बेडी का दरखत है वो इनतहा है जितने भी फरिश्टे ल्ह तबार्चों चाला के फखुँम से ल्ह के पैगाम को लेने के लिए जाते है उनकी इनतहा ये सिदरतुल्मुन्तहा ये बेडी का दरखत बिलकुल इनतहा है इस से आगे एक पल और एक लमहा और एक मिलिमीटर भी vast आगे नहीं बढ़ बढ़ सकते अगर वहां से थोड़ा सा भी आगे बढ़ जाएं तो जिवरेयल आई ससला वास्साला में का वो फॉल मुश्यूर है जिवरेयल आई ससला वास्साला मनें इर्शाद फरमा था परे विनायत फरमाए हैं, वो सारे के सारे जल्के खाकिस्तर हो जाएंगे, और अल्लह तबारको ताला की तजल्यात में मैं भी बिल्कुल जल्के खाकिस्तर हो जाओंगा, तो यहां से आपको आगे बढ़ना है, अल्लह तबारको ताला ने अल्लह के नभी अल्यू अल्यू अ अकेले तनेतन हावाँ से आगे बढ़े हैं और पिर गुरान करीम की वो आयत इतना आगे बढ़े इतना लगिन नबी आला के खरीब हुए सूर नजम में लगिन नबी आला करीम फर्माता है थम्मदना फदल्ला फकाना ताबको सेनी औवदना इन्शाला इन आयतों की मुख्तसर सी तशरी और फिर आला तबारक टाला से क्या हम कलामी हुई इन्शाला वख़े के बाद आपके सामने बयान किया जाएगा अस्सलाम आलेकूं रह्मत ल्लाही वबरकातु कास्मिक बेक जोन जो शहर महबूब नगर की मशूर वा मारूफ बेकरी है जो जाएगे के लिए ही नहीं बलके बच्चों को सरूर पहुंचाने वाले महोल के साथ बड़ों के जाएगे का भी खास ख्याल रखती है हमारी खसूसियत यह है कि जुबां पर रखते ही खुल जाने वाले केक कार्टून नुमा केक, स्पेशल केक, एगलेस केक यहां पर दस्तियाब है इतना ही नहीं बलके जाएगा से भरपूर, पीज़ा, बर्गर और कई एकसाम के आईस क्रीम और खास बेस्किट और कई हमाएक साम की बेकरी आईटम और शीर माल मीठे की रोटी असली घी और मेवा चाट से भरपूर ड्राइफ रूट के रोट वजबी दाम पर यहां दस्तियाब है आप अपने घरों की शादियों और दीगर तकरीबात के लिए भी सवीगी के जरीए अपना आर्डर बुक करवा सकते हैं फिर देर क्यों तश्रीफ लाइए कास्मिक बेक सोन जो रियासत तेलेंगाना की चानिव से नमबर वन बेकरी एवार्ड का खिताब ले चुका है हमारा पता है कास्मिक बेक सोन नस्त एश्टी एफसी बैंक कॉर्मिड हास्पिटल रोड महपूप नगर सिर्फ वाबों से नहीं घर बनते हैं इरादों से MS टेक्नो एंड कंपनी बिल्डर्स एंड डेवलिपर्स लेकर आये हैं एक नया प्रोजेक्ट साबेरीस उमर एंड कलिफ सूपर डीलक्स कंस्ट्रक्शन शाहों के शहर हैदरबाद में चार मिनार के दामन में सिर्फ एक किलोमेटर के फासले पर आजम पुरा फरहत नगर इलाखे में बुकिंग स्टार्ट मजीद तफसिलात के लिए रब्द करें 99-590-23786 99-590-23786 95-815-28-00294-9385-4625 असलाम आलीकुम रहमतुल्ही वबरकातु मुखतरम नाजिरीने कराम वखफे के बाद आप सब का इस्तिखबाल है वखवे से पहले सफर मैं राज की कुछ झ्छलकियां और उन दो मराहिल का तशकिरां आप के सामने किया जा रहा था पुरान करीम की उन आयतों को आपके सामने तिलावत किया गया जो सफर मुकद्स के मतालिग पुरान करीम में सूर नज्म इरशाद वर्माई गई कुरान करीम फर्माता है फिर वो खरीब हुए फदल्ला और खरीब हुए कितना खरीब हुए खरीब हुए कुरान करीम इरशाद फर्मा रहा लेकिन कितना खरीब हुए ये सफर मिराद पुड़ा मुकदस तरीन सफर था फर्मान करीम ने उसके मुतालिख एक तश्वीर शाद फर्माई आज इस सीज़ को समझ लें कि ये क्या है क्या है क्या जिसने देखा होगा कि तीर कमान एक होता है उसमें जो इस तरीखे का बना हुआ होता है तीर कमान एक बना हुआ होता है और नीचे एक रबर की तरह लगा हुआ होता है तो ये जो तीर कमान बना हुआ है इसको कहा जाता है قابہ और ये जो बना हुआ इसको قوسین कहा जाता है ये قابہ قوسین के दर्मियान ज़्यादा फासला नहीं होता बिल्कुल दोनों के दोनों खरीब होते हैं ये कमान है और ये नीचे का तार है कि शायद इतनी मिगदार होगी खरीब होने की जितनी के एक قابہ और कॉसین के दर्मियान होती है और अदना खरान करीम उससे भी आगे इर्शाद फर्माता है और अदना या अल्ह तबारकोगता आला और ल्हें के नभी आलीससलाट वस्म के दर्मियान जो फासला था और अदना काब गौसین ये घुस से भी जदादा कम का फासला बाकि रहा ल النकिन अबी अल्हाका अल्लादट की उतने जदादा क्रीब हुए और अदना फिर क्या हुआ फएवघाइ इला अबदिही मा उखा ल लुसक्तार्किन अल्लाद की नदी आवलेคित पर वही फरमाना था अफ़तु मारूनहु अला मा यरा पुरान करीम ने इस चीज़ को इर्शाद फर्माया और सबसे पहले जब मुलागात हुई और दोनों अल्लह अल्लह तबारक टाला और अल्लह के नभी अल्यूस्ट वस्लाम का आमना सामना हुआ तो सबसे पहले अल्लह के खबीब अल्यूस्ट वस्लाम ने जो कलिमात अल्लह तबारक टाला की खिद्मत में पेश फर्माए वो ये थे जो हम नमाज में तशहुद में पढ़ते हैं अट्गियातु लिल्लही वस्सलवातु वस्त्यीबात ये अल्लह के नभी अल्यूस्ट वस्सलाम ने सबसे पहले इर्शाद फर्माया तो सवाल यहां पर होता है कि अल्लह के नभी अल्यूस्ट वस्सलाम अपनी उम्मत को तल्कीन कर रहे हैं कि जब कभी दो लोगों की आपस में मुलाखात हो तो चाहिए ये की सلام करें एक दूसरे को यहां पर लग की नभी आले सलाथ की जब आला तबारक और और ताला से मुलागध हो रही है आप सलाम ने इर्शाद फरमा रहे हैं आप सलामती की दूआ नी दे रहे हैं बलके इर्शाद ये फरमा रहे हैं कि एला ये जबानी अबादतें और जानी अबादतें और माली अबादतें बदनी अबादतें माली अबादतें और जबानी अबादतें सारी की सारी अबादतें आप के लिए सदावार हो ये सारी की सारी आप के लिए हो ये पहला जूमला आल्ह की हबीब आल्यश्सलातु व सलम का है पिर आल्ला तबारक व तादाला ने उसके जवाब में इर्शाद फर्माया ऐस्सलाम अलेक, ऐयूहन नबी, और रहमत लोही व बरकातो आई नबी आल्यश्सलात व तसलीम, आप पर मेरी सलामती हो और रख्रमते हो और बरकते हो और पिर लाकिन लबी ॅलेश स्लाथ उगसे उनलेश पर उस मौकच पर अपनी अम्मत के नेक लोगों को याद फर्माया असलाम लाईख़ hosts आप पर जान अप पर आप पर सल्मती बरकते उनलेश सब्सका तो यादसdern एला आपकी सलामती हम पर भी हो और मेरी उम्मत के नेक लोगों पर भी आपकी सलामती हो फिर ये सारा का सारा कन्वरिजेशन फरिष्टे देख रहे थे और ये बाते सुन रहे थे उन लोगों ने गवाही दी अश्हदु अल्ला इलाह इल्लाह वा अश्हदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु वरसूलु उन तमाम लोगों ने इसकी गवाही पेश की फिर अल्ह के नभी आलिए श्लातु वस्लाम बहतरीन फावहा इला अब्दिही मा आवहा में बहतरीन तुपा लेकर वहां से लोटने लगे क्या था वह बहतरीन तुपा अब देखिए अल्ह तबारको तावा ने पांच फराइज इस उम्मत के लिए इर्शाद फरमाए पांच फराइज और पांच में से एक तो है तो है तोहीद कलमे तयीबा और दूसरे तीन है एक जकात और हजज और रोज़ा उसके अलावा एक औ और फर्स जो दूसरे नंबर पर है वो नमाज है जब कभी अल्लाह तबारको तावा को अपने हoug़ीब की उम्मत के लिए कोई फर्स देना होता अल्लाह तबारको तावा नाजिल फरमा देता है जिस तरीके से रोज़े के मृत अमतालिकम वह जयाके मृक्तिवा थांगेफ نے روزے کی فرضیت کا اعلان فرما دیا اے میرے نبی آپ پر آپ کی امت پر روزوں کو فرض کیا گیا جیسا کہ اس سے پہلے امتوں پر فرض کیا گیا اور پھر جب زکاة کی فرضیت کا اعلان کرنا تھا قرآن کریم فرماتا ہے وَاقِيمُ الصَّلَى وَآتُ الزَّكَاة کہ نماز بھی فرض وَاقِيمُ الصَّلَى نماز ادا کرو اور زکاة ادا کرو یہ بھی دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا اور جب حج کی قرآن کریم فرماتا ہے الحج جو اشہر معلومات کہ حج کو اللہ تعالیٰ نے کچھ دنوں میں فرض فرما دیا ہے یہ بھی دنیا میں فرض فرما دیا گیا لیکن جب باری آئی نماز کی تو نماز کی اہمیت اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے یہ سفرِ معراج کا محتم بالشان تحفہ ہے اللہ تعالیٰ کی جانب سے اللہ تعالیٰ نے دوسرے فرائز کو جب دینا تھا تو دنیا میں دے دیا زمین ہی پہ دے دیا لیکن نماز کو جب دینا تھا ساتوں آسمانوں کے اوپر اپنے پاس بلا کر کے دیا چونکہ اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ تحفہ اور ہدیہ جتنا زیادہ خیمتی ہوتا ہے اس کی اہمیت اس سے پتا چلتی ہے کہ کس محلِ وقوع پر اس کو دیا جا رہا ہے نماز چونکہ بہت محتم بشان تحفہ تھا اللہ کی جانب سے تو اللہ تعالیٰ نے سفرِ معراج بیت المقدس سے دوسرے مرحلے سے تیسرے مرحلے پر اور بلکہ عرش معلہ پر بلکہ اپنے سب سے زیادہ خریب کر کے یہ تحفہ ارشاد فرمایا اور یہ تحفہ اللہ کی نبی علیہ السلام کو دیا نماز کی اہمیت اور اس کا محتم بشان ہونا اور اس کی عظمت کا اس بات سے پتا لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلا کر کے نماز یہ دی تو چند ایک حالات سفرِ معراج کہ میں آپ کے سامنے ارشاد فرماتے ہوئے آگے چلوں انشاءاللہ بیت المخدس کی تائیخ اسی طریقے سے جاری اور شاری رہے گی تو اللہ تعالیٰ نے جب نمازیں دی تو یہ نماز پانچ نہیں تھی بلکہ پچاس تھی پچاس نمازیں اللہ کے حبیب علیہ السلام کو دی گئی اللہ کے نبی علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ملاقات کر کے جو بھی سرگوشیاں تھی وہ ملاقات کرنے کے بعد جو بھی باتیں تھی باتیں ہوئی اور پھر اس کے بعد وہاں سے رخصت ہونے لگے تو واپس آئے پانچ و پچاس وقت کی نمازوں کو لے کر جب واپس آئے حضرت ابراہیم علیہ السلام ساتوے آسمان پر ہے ان سے ملاقات ہوگی اس سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے جب ملاقات ہوئی موسیٰ علیہ السلام نے سوال کیا کہ میرے بھائی اللہ کے نبی علیہ السلام سے ارشاد فرمایا سوال کیا کہ اللہ تعالیٰ نے کیا دیا آپ کو تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے फर्माया के मुझे पचास नमाजें दी गई अल्हा के नबी कलीमुलाह बड़े चलीलुलकद्र नबी थे आपने रिशाद फर्माया के नहीं पचास नमाजें बहुत ज्यादा हो जाएगी आप जाएए और अल्लाह तबारको ताला से कम कराके लाईए ये पहले पचास देना फिर उसके ओपर कम करना ये क्या मौमला था बड़ी हिकमते और बड़े नुकात अल्लाह के उल्माय कराम ने के पीछे इरिशाद परमाएं ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ पचास नमाजें दी थी फिर अल्लाह के नबी आलियों सलाथ वस्सलाम गए एक कम करा है फिर वा के ला मैं आपको देखना चाहता हूँ तो अल्लाह तबारको तालाह ने मुसा अल्यस्सलाथ वस्सलाम ने कहा कि मुसा ये जिद छोड़ो आप दुन्या में रहते हुए नहीं देख सकते मेरी तजलियात को बरदास करने के लिए वो आँखों का नूर अलब होगा जो इनसा को हशर के मैदान में गिनायत होगा और जिसको जन्नत फिर्दोस में आला मकाम मिलेगा फिर वो सारे के सारे जिस तरीके से दुन्या में रहते हुए आज इनसान चांद को देखता है ठीक उसी तरीके से अल्लह तबारको ताला का दीदार करेंगे वो नूरा नियत और वो ख करने के लिए यू कहा था कि को है तूर की तरफ देखो उस पहाड़ी की तरफ देखो अगर तुम उस पहाड़ी पर मेरी तजलियात के नुजूल को अगर देख सको और उसको बरदाश कर सको तो फिर यह अंदाजा कर लो कि तुम मुझे भी देख सकते हो अल्लह तबारको और मुश्या अपने चालीस जो आदमीों को लेकर आये थे सब के साथ बेहोश होके गिर पड़े और वो चालीस तो मर ही गए थे अल्ला तबारको ताला से दर्खास करके फिर उनको उठाना पड़ा तो ये वाका अल्ला तबारको ताला ने उनकी तमना को पूरा करना चाहा कि दुन्या में रहते हुए या फिर इंतिकाल परमा जाने के बाद अल्ला तबारको ताला के पास पहुंचने के बाद भी ये मौामला पूरा होने वाला नहीं था लेकिन इस चाहत को अपने नबी कलीम लाह की पूरी करना चाहता था था आप मुझे तो नहीं देख सकते है डायरेक्ट लेकिन मुझे जो पिलकुल बगेर किसी पर देखे के देखने वाले मेरे हबीब आलिए शलातु वस्लाम के चेहरे को देख लो उनकी आख़ों को देखकर कुछ थंड़क हासिल कर लो के मुझे तो अभी नहीं देख सकते है जन्नत के बगेर लेकिन मुझे देखके आने रभी मुझे आने वाले मुफम्मद मुश्चा व्यस्थ्यास का तुम दीदार कर लो ये वज़ा जी कि अल्लह तबार को ताला बार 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 अल्लह का जीदार करवाते पिर अल्लह के नभी आली स्लाथ उसलाम आते मुश्य आली स्लाथ उसलाम आपके चेहरे को देखते और कम कराने के लिए भेजते اللہ تعالیٰ کے پاس بار بار یہ جانا آنا ہوا پچاس نمازوں میں سے ہر بار اللہ کے نبی علی صلی اللہ علیہ وسلم جاتے پانچ نمازوں کا عدد کم کروا کے لاتے تو پہلی مرتبہ میں پہنتالیس دوسری مرتبہ میں چالیس پھر تیسری مرتبہ میں پہنتیس پھر دیس پھر پچیس پھر بیس پھر پندرہ پھر دس پھر پانچ اس طریقے سے آپ ٹھیک نو مرتبہ جا کے واپس کم کروا کے آ چکے تھے اب پھر موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت پانچ نمازیں بھی نہیں پڑ سکتی آپ جائیے اور کم کروا کے لائیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام والتسلیم اب مجھے اللہ کے پاس جانے میں شرم آتی ہے کہ ایک اتنا محتم بھی شان توفہ مجھے ملا میں نے کم کرواتے ہوئے پچاس سے پانچ باقی رکھوا لی اور اگر میں اب جاؤں گا بھی پانچ کم ہو گئی تو پھر میرے کھاتے میں کیا بچ جائے گا میں کیا محتم بھی شان تحفہ لے کر کے پھر دنیا میں جاؤں گا اس وجہ سے مجھے شرم آتی ہے اور موسیٰ علیہ السلام کے بار بار اس طریقے سے بھیجنے کا بھی ایک مقصد تھا چونکہ اللہ کے نبی علیہ السلام سے تھوڑا پہلے یعنی عسیٰ علیہ السلام سے پہلے جو نبی گزرے تھے اور جن پر شریعت کی کتاب نازل کی گئی تھی تورات نازل کی گئی تھی اور آپ نے اپنی امت کو دیکھا ہوا تھا وہاں کے رہنے بسنے والے بنی اسرائیل کو دیکھا ہوا تھا کتنی شرارتی قوم تھی اور کتنی حد درم اور کئیسی زدی قوم تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کے معجزات کو دیکھنے کے باوجود بھی جب آپ نے کہا تھا کہ فلسطین عرض مقدس میں داخل ہو جاؤ تو ان لوگوں نے کہا تھا کہ نہیں اتنی سارے معجزات کے سمندر میں سے بارہ راستے بن گئے اور پانی جمع ہو کے کھڑا ہو گیا موسیٰ علیہ السلام کا یہ معجزہ تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک سعادت تھی ان ساری چیزوں کو دیکھنے کے باوجود بھی وہ لوگ نہ رکے بلکہ حد درمی میں وہی پر بیٹے کہ ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے تم جاؤ تمہارا رب جاؤ ان سے لڑو وہ جب تم پتہ حاصل کرلو تو پھر ہمیں آ کے بتاؤ ہم یہاں سے چلیں گے یعنی مطلب یہ ہے کہ ہم صرف وہاں پر جائیں گے کھائیں گے پییں گے عائش آرام کریں گے ہم کو یہ سب لڑنا جھگڑنا اور جہاد وغیرہ ہم کو نہیں آتا تو یہ ایسی حد درم قوم تھی موسیٰ علیہ السلام کا پالہ ان سے پڑا تھا اس وجہ سے کیونکہ امت تو وہی تھی قوم تو وہی تھی اللہ کے نبی علیہ السلام کو آپ بتانا چاہتے تھے کہ جو قوم میں آپ ہے اس سے پہلے میرا پالہ پڑ چکا تھا تھوڑا سا ہٹ کے سہی فلسطین کی طرف سہی مصر کے سرف طرف سہی وہ بھی عرب قبائل تھے لیکن آپ بھی اسی قوم میں جا رہے ہیں وہ مجھ پر نازل کی ہوئی تین فرض نمازوں کو نہیں پڑتے تھے کیا آپ کی امت تو اس سے زیادہ کمزور ہوگی بنی اسرائیل تو پہلے پیدا ہوئے تھے مصبوط قوم تھی قوم عاد کے بعد یہ آئے تھے قوم سمود کے بعد یہ آئے تھے مصبوط قوم تھی تو وہ لوگ اتنا تین نمازیں دن میں نہیں پڑھ سکتے تھے تو آپ کی امت تو اور زیادہ کمزور ہوگی بہین ستیوں و سبعین سب ساٹھ ستر سال کے درمیان ان کی عمریں ہوگی تو اتنی کم مدت میں اور ایسے کمزور جسم لے کر وہ کیا نمازیں پڑھیں گے تو اللہ کے نبی علیہ السلام والتسلیم درخواست ہے آپ سے جائیے اور کچھ کم کروائیے لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک حیاء کا پردہ اور ایک حیاء کا جہنا بیچ میں ایک آڑ لگائی کہ مجھے اب شرم آتی ہے میں اب نہیں جانا چاہتا ہوں تو لیکن نبی علیہ السلام وہاں سے پچاس لے کر جب آ رہے تھے اللہ تعالیٰ کی جانب سے ندہ آئی کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آپ لے کر تو پچاس پانچ جا رہے ہیں پچاس کے بجے پانچ لے کے جا رہے ہیں لیکن آپ کی امت کے لیے اور آپ کے لیے خاص طور پر یہ اسپیشل تو پاورک دیا جا رہا ہے آپ کی امت کا ایک فرد پانچ نمازیں پڑے گا لیکن اس کو پوری پچاس نمازوں کا ثواب ادا کیا جائے گا فجر کی نماز اگر وہ ایک نماز پڑے گا اسے دس نمازوں کا ثواب دیا جائے گا زہر کی نماز وہ ایک نماز ادا کرے گا اسے اور دس نمازوں کا ثواب ادا کیا جائے گا اس طریقے سے پوری پچاس نمازوں کا ثواب انہیں عطا کیا جائے گا کچھ اس میں کمی نہیں کی جائے گی اللہ کے ربی حالی صلات و السلام वहां से लेकर के जब नमाजे लेकर के उत्रे जिबरेयारी अ़्यां स्लाँते सलादी से मुलाइकता हुई और गारो को ताला ने इस मुकद्द सफर में जन्नत और जहन्ण kaf की सेर करिवाई के जन्नत में shootings क्या क्या बल्ला तबौरक ताला ने इन्ाया और इक्राम और किस तरीखे से वो मसेरियां सजाई और किस तरीखे से अलाह तबारकोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगो दिया जाने लाल अजाब है उनकी सेहर करवाई गई और इन्शाअला मैं इस सफर मुधस के अनुवान से आपको वो कुछ अजाबात भी बताऊंगा जहान्नम की सेहर में और कुछ इن्शाअला जननते निय्मतों का भी तसक्यरा आपके सामने किया जाएगा ताके हम उन गुनाहों से बच सकें क्या अजाबात उनको वहां पर दिये जा रहे थे जब हमें हमारे जहन में आएगा और हम जब सुनेंगे तो इंशाल्लाहुलाजीज हमारे दिल में उसकी खशियत और अल्लाह का खौफ पैदा होगा और अगर ये जो चीजे नई तो नई जहन्नम का वो दर्दनाक आजाब जो अल्लाह के नभी अल्यस्सालाथ उस्सलाम ने अपनी आखों से देखा वो अपने दिल में पैदा होगा ताके उन गुनाहों से बचने में आसानी होगी और पिर यहां पर जन्नत की सेर में जो अल्लाह के नभी अल्यस्सालाथ स्सलाम के सामने कुछ वाकिया पेश किये गए और कुछ इनामाद बताए गए और कुछ बेहतरीन अल्लाह तबारको ताला की नियामतों का इजहार किया गया तो ये भी आपके सामने मुख्तसर तरीन तोर पे आपके सामने पेश किया जाएगा ताके जन्नत के शौक में हम अल्लाह तबारको ताला को राजी करने की फिकर करें जन्नत के शौक में अल्लाह तबारको ताला को खुश करने की और उसकी तरफ हम दोड़ पड़े साभी को इला मगफिरतियों वाजिरिन करीम तो यहां पर गुनाहों को भी बताया जाएगा और वहां पर अल्लाह की नियमतों के भी इजहार को बताया जाएगा ताकि हमारे अंदर एक सिरात मुस्तखीम पर चलने की राहें गामजन होने की आसान हो जाए और फिर हमारे अंदर एक नेक जजबा पैदा हो इस नियत से इन्शालला इस सफर मुध्दस के वो वाकिया और उनके कुछ सरसरी दोर पे आपके सामने मुध्दस के जाएंगे लेकिन उसके लिए आएंदर एक एपिसोड का इन्शालला अगले एक एपिसोड में उन वाकिया और उन नियमतों को जो जन्नत में दिखाये गए इन्शालला आपके सामने बयान किया जाएगा तब तक के लिए इजाजद दें Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Wabarakatuh